रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Namaskar Dosto, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, वैशाख माह की पूर्णिमा को buddhpurnima भी कहा जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल buddhpurnima 26 मई budhwar को पड़ रही है। कहा जाता है कि buddhpurnima के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करने से उनका आशीर्वाद जातक को प्राप्त होता है। घर में सुख शांति और खुशहाली आने की भी ऐसी मान्यता है। दोस्तों, इस साल buddhpurnima कई सारे शुभ संयोगों में मनाई जाएगी। बता दें कि इस साल buddhpurnima के दिन शिव योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग बन रही हैं। बता दें कि शिव योग 26 मई की रात दस बजकर बावन मिनट तक रहेगा और इसके बाद सर्वार्थ सिद्धि योग लग जाएगा। दोस्तों, बता दें कि यह पूर्णिमा की तिथि 25 मई दिन मंगलवार को रात आठ बजकर चालीस मिनट से शुरू होकर 26 मई दिन budhwar को शाम चार बजकर तिरालीस मिनट तक रहेगी। दोस्तों, पूर्णिमा के दिन आप सूर्योदय से पूर्व उठकर घर की साफ सफाई ज़रूर करें। अब सादे पानी में गंगा जल मिलाकर उससे स्नान करें। घर के मंदिर में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी के आगे आप सरसों के तेल का दीपक या फिर घी का दीपक ज़रूर जलाएं। घर के मुख्य द्वार पर रोली, हल्दी या कुमकुम से स्वास्तिक बनाएं और गंगा जल का छिड़काव करें। दोस्तों, बता दें कि यदि आपके घर के सामने बोध वृक्ष है तो आप इस दिन उसके सामने भी दीपक ज़रूर जलाएं और उसकी जड़ों में दूध अर्पित करें। दोस्तों, इस पूर्णिमा के दिन दान करने का भी विशेष महत्व होता है, इसीलिए आप इस दिन गरीबों को भोजन व वस्त्र आदि का दान ज़रूर करें। और दोस्तों, शाम के वक्त चंद्रमा को अर्घ दें। दोस्तों, खास बात यह है कि इस पूर्णिमा के दिन साल का पहला चंद्र ग्रहण भी लगने वाला है। जी हाँ, आपको हम बताना चाहेंगे। हालांकि दोस्तों, यह ग्रहण उपछाया ग्रहण रहेगा, इसीलिए इसका सूतक नहीं लगेगा। बता दें कि ग्रहण 26 मई को दोपहर दो बजकर अठारह मिनट से आरंभ होगा और शाम सात बजकर बीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, वैशाख मास की बड़ी पूर्णिमा buddhpurnima शिव योग का बनना, सर्वार्थ सिद्धि योग का बनना, अमृत सिद्धि योग का बनना और इसी दिन चंद्र ग्रहण का भी लगना, यह सारे संयोग इस दिन को बहुत ही ज़्यादा खास बना रही हैं और यह सारे संयोग एक बड़ा महासंयोग भी बना रही हैं, जिसकी वजह से इस दिन से कुछ राशि वालों की किस्मत भी अब बदल जाएगी। इन राशि वालों के जीवन में इन्हें अब बड़े परिवर्तन देखने को मिलेंगे। तो आखिर ये राशियाँ कौन सी हैं, ये क्या लाभ देखने को मिलेगा, इन सब की जानकारी आज हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, आपको हम बता दें कि यह राशि वाले लोग अब बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाले हैं। इन राशि वाले लोगों के ऊपर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की अपार कृपा अब बनी रहने वाली है। इनके परिवार में अब सुख सुविधाएं बढ़ेंगी, बौद्धिकता को बल मिलेगा। आप लोगों के लिए आने वाले दिन और आप लोगों के लिए ये आने वाला पूरा साल श्रेष्ठ फलकारक रहने वाला है। इस दौरान आप लोगों की साहस पराक्रम में भी वृद्धि देखने को मिलेगी। आप लोगों को भवन एवं वाहन प्राप्ति की भी इस दौरान संभावना बन रही है। लेकिन दोस्तों, इस समय आपको अपनों के बीच संतुलन बनाकर चलना होगा। आप लोगों को आने वाले समय में कोई सुखद सा सरप्राइज भी प्राप्त हो सकता है। बस आप लोग जितना हो सके अनावश्यक चर्चा करने से बचें। दोस्तों, अब चलिए आपको हम बता देते हैं कि आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं जिनकी हम यहाँ पर बात कर रही हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको हम बता दें कि सबसे पहली राशि है मेष राशि। जी हाँ, इस लिस्ट में सबसे पहला नाम मेष राशि वालों का आता है। बता दें कि माता रानी जी की कृपा से अब इस राशि वालों का अच्छा समय शुरू होने वाला है। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि है वह है तुला राशि। जी हाँ, बता दें कि इस लिस्ट में सबसे पहला नाम तुला राशि वालों का आता है। बता दें कि माता रानी की कृपा दृष्टि अब इन राशि वालों पर बन रही है। बता दें कि यदि आप अपने सच्चे प्यार की तलाश कर रही हैं तो आपको अपना सच्चा प्यार ज़रूर मिलेगा। जी हाँ, माता रानी की कृपा से अब आपके जीवन में आपका सच्चा प्यार आने वाला है। इसके साथ ही साथ जो आपके जीवन में कई समय से आर्थिक परेशानियां चल रही हैं उसका भी अब अंत निश्चित तौर पर होने वाला है। यानी कि अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो माता रानी की कृपा से आपको अपने व्यापार में खूब सारा लाभ अब देखने को मिलेगा। और जो लोग नौकरी की तलाश में इधर उधर भटक रहे हैं, उन्हें अब नौकरी भी अवश्य मिल सकती है। बहरहाल अब आप मान लीजिए कि आपका अच्छा समय अब शुरू होने वाला है। दोस्तों बता दें कि अगली राशि है मेष राशि। जी हाँ, बता दें कि इनके जीवन में जो पैसों से संबंधित तकलीफ़ें अब तक चल रही थीं, वे अब माता रानी की कृपा दृष्टि से ख़त्म हो जाएंगी। इसके साथ ही साथ इन्हें खूब सारा धन लाभ भी अवश्य होगा। इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं, तरक्की या प्रमोशन अवश्य होने वाला है। इन राशि वाले लोगों को धन से संबंधित सभी परेशानियां माता रानी की कृपा दृष्टि से इन राशि वाले लोगों को माता रानी की कृपा से धन संबंधित सभी परेशानियों से छुटकारा प्राप्त होगा। आने वाले समय में सफलता प्राप्त करने के कई सारे अवसर आपको प्राप्त होंगे। आप इन अवसरों का लाभ अवश्य उठाइए। दोस्तों बता दें कि अगली जो राशि है वह है कन्या राशि। बता दें कि इनके जीवन में अब कई सारे अच्छे बदलाव आने वाले हैं। इन बदलावों से इनका जीवन अब एकदम से पलट जाएगा। बता दें कि इनके जीवन में कुछ ऐसे परिवर्तन अब होने वाले हैं जिससे कि अब इनकी ग्रहों की स्थिति बदल जाएगी और साथ ही साथ इनका अच्छा समय शुरू हो जाएगा। बता दें कि आपके आय में वृद्धि होगी। आने वाला समय आप अपने परिवार वालों के साथ बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन बिताने वाले हैं। दोस्तों बता दें कि अगली जो राशि है वह है मिथुन राशि। जी हाँ, बता दें कि मिथुन राशि वाले लोगों पर माता लक्ष्मी जी की दया दृष्टि अब बनी रहेगी, जिसकी वजह से इनका रुका हुआ कार्य अब सफलतापूर्वक पूरा होगा। आपके जीवन में जो भी परेशानियां चल रही हैं, उन सभी परेशानियों से अब आपको छुटकारा प्राप्त होगा। कामकाज में आपका अत्यधिक मन लगेगा। नौकरी या कारोबार में आपको आगे बढ़ने के कई सारे अवसर अब प्राप्त होंगे। आप लोगों का आने वाला समय बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन रहने वाला है। दोस्तों बता दें कि अगली जो राशि है वह है वह है मकर राशि। जी हाँ, बता दें कि मकर राशि वाले लोगों के ऊपर अब माता लक्ष्मी जी मेहरबान रहने वाली हैं, जिसकी वजह से अब समाज में इनका मान सम्मान बढ़ेगा। साथ ही साथ इनकी आर्थिक स्थिति में भी अब सुधार देखने को मिलेगा। बता दें कि आपके कार्य क्षेत्र में आने वाली सभी बाधाएं और परेशानियां माता लक्ष्मी जी अब दूर करेंगी, जिसकी वजह से अब आप लोग दिन दुनी और रात चौगुनी तरक्की करते हुए आगे बढ़ेंगे। दोस्तों बता दें कि अगली और अंतिम राशि है कुंभ राशि। जी हाँ, बता दें कि कुंभ राशि वाले लोगों पर भी माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि अब बनने वाली है, जीवन साथी के साथ आपका आने वाला समय सुखद व्यतीत होगा। आप लोगों को घर परिवार का पूर्ण सहयोग इस दौरान प्राप्त होगा। आर्थिक परेशानियां जो आपके जीवन में कई समय से चल रही हैं, वह अब धीरे-धीरे कम होती जाएंगी। आपकी सभी चिंताएं माता रानी स्वयं दूर करेंगी। इसके साथ ही साथ विद्यार्थियों की पढ़ाई में आने वाली कठिनाइयां भी इस दौरान दूर होंगी। आपके द्वारा किए गए निवेश में भी आपको लाभ प्राप्त होगा। बस दोस्तों, आप इस दौरान वाहन का प्रयोग करते समय सावधानी बरतें। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।